चलें जी, लेट्स स्टार्ट। बात करते हैं अब अ, अगली चीज के ऊपर, ठीक है ना। Life of Prophet peace be upon him until first revelation, ठीक है ना। इसके अंदर ये बहुत ही लंबा क्वेश्चन आता है, ठीक है ना, जिसके अंदर आपको सारे वाकयात लिखने होते हैं प्रॉफिट की लाइफ में, right from his birth until the time he receive the first revelation, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास जो टॉपिक है वो है कौन सा, वो है हमारा फर्स्ट रेवलेशन का, ठीक है ना। So let's start with this, ठीक है। Life of Prophet until the first revelation, ठीक है ना। बात यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम कि Holy Prophet peace be upon him जो थे, ठीक है ना, uh, जब वो पैदा हुए तो ये कहा जाता है कि that was the year of elephants, ठीक है ना। ईयर ऑफ एलिफेंट्स की स्टोरी मैं आपको समराइज करूंगा, हम बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं। सीन ये हुआ था कि भाई यमन में रहने वाला एक बादशाह था, ठीक है, जो बहुत ही प्राउड था, बहुत ही एरोगेंट था। He was a very proud man, very arrogant man, name Abraha, ठीक है ना। So Abraha was a very proud and arrogant king, and someone had told Abraha that if you want to become the leader of this world, if you want to rule this world, if you want that everyone uh, uh, would visit, you know, your palace, आपके पास हर कोई आए, तो you would need to make Kaaba. आपके पास भी ऐसा काबा होना चाहिए जैसा कि मक्का में, क्योंकि दुनिया भर के लोग मक्का इसीलिए जाते हैं क्योंकि मक्का के अंदर है काबा। तो अब्राहा के जहन में किसी ने ये बात डाली कि आपको भी एक काबा बनाना पड़ेगा। तो अब्राहा ने ये सोचा कि मैं बनाऊंगा एक आर्टिफिशियल काबा, ठीक है ना। लेकिन आर्टिफिशियल जो काबा था वो अब्राहा ने बनाया तो सही यमन के अंदर, लेकिन वो इतना ज्यादा चल नहीं पाया, लोग नहीं आए, क्योंकि एवरीवन न्यू कि जेन्युइन काबा इज इन मक्का, ठीक है ना, since the time of Hazrat Ibrahim who built it for the first time on the face of earth. अब सीन क्या होता है, सीन ये होता है कि अब्राहा ने ये सोचा कि मेरा बनाया हुआ नकली जो काबा है वो तो चल नहीं रहा, तो मैं लिहाजा अगर ओरिजिनल काबा को डिस्ट्रॉय कर दूं तो मेरा जो नकली काबा है वो चल फिरेगा, ठीक है ना, लोग आएंगे वहां पर रहेंगे। अब अब्राहा एक बहुत बड़ी आर्मी क्रिएट करता है जिसको कुरान कहता है असहाबे फील। कुरान इनको कहता है क्या, असहाबे फील, ठीक है ना, यानी the army of the elephants. Abraha इस आर्मी को लेकर आता है मक्का में विद एन इंटेंशन के जो है ना वो जो काबा है उसको वो डिस्ट्रॉय करे, ताकि जो ओरिजिनल काबा डिस्ट्रॉय जब हो जाएगा तो उसका जो बनाया हुआ नकली काबा है लोग वहां पर आएंगे और लोग ऑफरिंग्स देंगे, लोग वहां पे चढ़ावे चढ़ाएंगे और अब्राहा और भी अमीर और पावरफुल बनता जाएगा। अब अब्राहा पहुंचता है मक्का के आउटस्कर्ट्स में अपनी आर्मी लेके, और ये बात सबको पता चलती है। इस वक्त जो काबा का केयर टेकर हैं, काबा के केयर टेकर इस वक्त हैं अब्दुल मुत्तलिब, जो कि Holy Prophet peace be upon him के दादा जान है, ठीक है। अब्दुल मुत्तलिब पूरी उस रात को जो है ना वो दुआएं करते हैं कि अगर काबा को कुछ हो गया तो हमारा क्या होगा। Kaaba was a very very crucial, very very significant you know structure to the life of the Meccans, right. तो अब्दुल मुत्तलिब पूरी रात परेशान रहते हैं, बाहर अब्राहा आर्मी लेके खड़ा हुआ है मक्का के, कल सुबह वो एंटर होगा। अब अब्राहा जब सुबह एंटर होने की कोशिश करता है तो अल्लाह ताला अबाबील, अलम तरा कैफ़ फ़अला रब्बुका बिअस्हाबिल फील अलम यजल, ये आप लोगों ने सुनी होगी कुरान की आयत सूरह फील, ठीक है ना, जिसके अंदर है तैरन अबाबील। अबाबील आते हैं, ये मिस्टीरियस बर्ड्स होते हैं छोटे छोटे, आप समझ लो चिड़िया जितने, पिजन्स जितने। आ, कहा यह जाता है बेसिकली दे, दे इन साइज वो स्पैरोज जितने थे, लेकिन लाखों करोड़ों इतनी तादाद में होते हैं कि वो अपनी जो चोंच है, बीक है, और जो उनके जो पंजे हैं उसके अंदर स्टोन्स ऊपर से बरसाते हैं। जब वो ऊपर से स्टोन्स और बरसाते हैं तो वो इतनी जोर से आके, थोड़ी बहुत फिजिक्स अगर आपने पढ़ी हो, जितनी ज्यादा ऊपर से ऑब्जेक्ट गिरता है तो उतना ज्यादा उसका फोर्स होता है, उतना ज्यादा उसका प्रेशर होता है। तो अबाबील अपने पंजों में से और चोंचों में से जो है ना वो डाउन फेंकते हैं। क्या फेंकते हैं? स्टोन्स फेंकते हैं छोटे छोटे, वो आके एलिफेंट्स को लगते हैं और एलिफेंट्स इस तरह पूरी जो आर्मी होती है अब्राहा की वो हो जाती है क्रश। और इस तरीके से अल्लाह ताला जो है वो अब्राहा से सेव कर लेते हैं होली काबा। ये एक मिरेकल होता है, ये एक इंडिकेशन होती है, ये एक मौजज़ा होता है, ये आप समझ लें अल्लाह ताला की तरफ से एक ना इशारा होता है कि काबा का सही हकदार, काबा का जो सही केयर टेकर है वो इस दुनिया में आने वाला है। तो ये कहा जाता है Holy Prophet peace be upon him was born in the year of elephants, ठीक है, इन 570 एडी सर्का, जहां जब अब्राहा आया था काबा को डिस्ट्रॉय करने के लिए। तो it was the same year when holy when when अल्लाह ताला प्रोटेक्टेड द होली काबा। जब Holy Prophet peace be upon him अपनी मदर के वूम में होते, when Holy Prophet peace be upon him had not uh, you know yet arrived um, in this world and he was in his mother's womb, uh, यानी अपनी माँ के पेट में थे जब Holy Prophet peace be upon him, उनकी Holy Prophet peace be upon him की वालदा का क्या नाम है? हज़रत बीबी आमना। तो हज़रत बीबी आमना से हमें कुछ रिपोर्ट्स मिलती हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट्स हैं, और लाइक इसके ऊपर एक आर्टिकल भी लिखा जा सकता है। um, वो रिपोर्ट्स ये है कि हज़रत बीबी आमना जो थी उनको कभी ना पेन फील नहीं हुआ, यानी जो नॉर्मल कैजुअल लेबर पेन होता है ना वो उनको फील नहीं हुआ। At the time of delivery जब Holy Prophet peace be upon him को वो बर्थ दे रही थी तो उनको अपने सामने एक ब्राइट लाइट दिखी, ठीक है, कोई दर्द महसूस नहीं हुए। तो ये सारी आसानियां थी जो अल्लाह ताला ने उनके लिए पैदा की थी, ठीक है। अच्छा, हमारे लिए बड़ा जबरदस्त लेसन है यहाँ पर, वो ये कि मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, रसूल पाक के रास्ते पर आ जाओ, उनका कहावा मानो, अल्लाह खुद तुम्हारे लिए आसानियां पैदा करेगा। So this is a very good lesson for us. तो इस तरीके से Holy Prophet peace be upon him was born, and Holy Prophet peace be upon him के पैदा होने पर Holy Prophet peace be upon him के जो चचा हैं वो इतने ज्यादा खुश हुए थे कि उनमें से एक चचा जो कि आगे चल के Holy Prophet peace be upon him के बदतरीन दुश्मन भी बन जाएंगे, अबू लहब। अबू लहब ने अपनी जो एक कॉन्क्यूबाइन थी, ठीक है ना, जिनका नाम था सोबिया, उनको आज़ाद करवा दिया था, ठीक है। अब सोबिया का यहाँ पर आपको ना रोल समझना है बेटा। ये जो सोबिया थी, she was basically a concubine of Abu Lahab. Abu Lahab ने Holy Prophet peace be upon him की पैदा होने की खुशी में इसको आज़ाद कर दिया था। अबू लहब ने बोला मेरे भाई अब्दुल्ला को बेटा हुआ है, मोहम्मद पैदा हुए हैं, तो मैं उस खुशी में आज़ाद करता हूँ। Just by the way you should also know this that Holy Prophet peace be upon him के इस दुनिया में तीन से चार महीना आने से पहले, यानी प्रॉफिट की बर्थ से चार महीना, तीन चार महीना पहले आ, आपके जो फादर थे हजरत अब्दुल्ला, उनकी डेथ हो गई थी। वो जर्नी पर गए थे सीरिया और फिर जब वापस आए थे यसरब पहुंचे थे। यसरब किसका पुराना नाम है? मदीना का। तो यसरब पर उनकी तबीयत खराब हुई थी और फिर वहीं पर उनकी डेथ हुई थी and he was buried in Yathrib, ठीक है ना। तो खैर बहरहाल अभी जो स्टोरी है वो ये चल रही थी कि अबू लहब इतना खुश था कि मेरे भाई अब्दुल्ला के घर बेटा हुआ है कि उन्होंने अपनी कॉन्क्यूबाइन को आज़ाद कर दिया, सोबिया। अब ये जो सोबिया थी, इन्होंने हजरत हमजा, ठीक है, और इसके साथ साथ जो आपके पास Holy Prophet peace be upon him, इन दोनों को, दोनों पर्सनालिटीज को, ठीक है ना, फीड करवाया था। सो द फर्स्ट फीड, पहली मर्तबा जो दूध पिलाया गया Prophet peace be upon him को, वाज गिवन बाय हजरत सोबिया, ठीक है ना, other than his own mother, ठीक है ना। तो Holy Prophet peace be upon him के बारे में ये भी कहा जाता है कि Holy Prophet peace be upon him की बारह से तेरह फॉस्टर मदर्स थी। कुछ मुफस्सिरीन का ये ख्याल है कि Prophet peace be upon him की बारह से तेरह फॉस्टर मदर्स थी, जैसे फॉर एग्जाम्पल दाई हलीमा, सोबिया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है ना। और इसी तरीके से फॉस्टर ब्रदर्स और फॉस्टर सिस्टर्स भी थे Holy Prophet peace be upon him के। फॉर एग्जांपल हजरत हमजा who was चचा as well of Holy Prophet peace be upon him, ये होली प्रॉफिट के चचा भी थे और चूंकि इनको सोबिया ने दूध पिलाया था हजरत हमजा को भी और प्रॉफिट को भी सोबिया ने दूध पिलाया था, तो ये आपस में Holy Prophet peace be upon him के हजरत हमजा कौन बन गए? फॉस्टर ब्रदर भी बन गए। इसी तरह एक शैमा फॉस्टर सिस्टर भी थी जिनका मैं आपको ग़ज़वा हुनैन के वक्त वाकया भी एक सुना रहा हूँ, ठीक है ना। तो ये कुछ मिरेकल्स थे, ये कुछ चीजें थी जो Holy Prophet peace be upon him की इनिशियल पैदाइश से रिलेटेड है। इसके अलावा भी बहुत सारे मिरेकल्स पेश आए, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल जो आ, ये कहा जाता है the fourteen galleries of Kisra, Persia के अंदर, ईरान वाली साइड के अंदर जो फोर्टीन बैल्कनीज थी वो कोलैप्स हो गई थी। जोरास्ट्रियंस जो थे, जोरास्ट्रियंस कौन होते हैं बेटा? जोरास्ट्रियंस जो है ना वो होते हैं जो आग की पूजा करते हैं, ठीक है ना। उन लोगों, ये जो जोरास्ट्रियंस है, इन लोगों इन लोगों की ना एक सेक्रेड फायर थी और ये जो सेक्रेड फायर थी इसको ये लोग, इन लोगों ने सेक्रेड फायर को ना जिंदा रखा हुआ था, जला के रखा हुआ था हजारों साल से। लेकिन जब Holy Prophet peace be upon him की पैदाइश आई तो देखा ये गया कि ये जो सेक्रेड फायर है ये क्या हो गई, ये हो गई, बुझ गई, ठीक है ना। So this was an indication कि अब सच आ रहा है और जो बातिल है, जो झूठी चीज़ें हैं वो इस दुनिया से चली जाएंगी। समझ में आई बात? तो इसी के साथ साथ आपको अबरा वाली स्टोरी सुनाई, Holy Prophet peace be upon him के पैदाइश के वक्त बहुत सारे बुत जो थे वो टूट गए या झुक गए, etcetera etcetera. All of these are different miracles जो प्रॉफिट की बर्थ से रिलेटेड है, जो हमें ये बताते हैं कि अल्लाह ताला इंडिकेशंस दे रहा था कि अब एक ऐसा शख्स पैदा होने वाला है इस दुनिया में जो इस दुनिया को बदल कर रखते हैं, ठीक है ना। अच्छा, अब Holy Prophet peace be upon him पैदा हो जाते हैं, और जैसा थोड़ी देर पहले मैंने आपको जिक्र किया था यहाँ पर कि कल्चरल कंडीशंस पढ़ाते हुए, ठीक है ना, कि अरब्स का ये कल्चर था कि वो लोग अपने मेल इन्फेंट्स को भेजा करते थे। कहाँ भेजा करते थे? अच्छे से परवरिश के लिए दूर बेडविन्स के पास। बेडविन्स के पास भेजने का रीज़न पता है क्या था? रीज़न ये था ताकि बच्चा अच्छी अरबिक सीख सके, ताकि बच्चा अच्छी हेल्थ का मालिक बन सके, ताकि बच्चे की फिजिक अच्छी हो और बच्चे की मेंटल पावर भी अच्छी हो। इस वजह से वो लोग अपने बेटों को भेजा करते थे। अब होता पता है क्या है? होता ये है कि ये ट्रेडिशन थी, हर साल जो है ना वो गांव से, रेगिस्तान से दाई माएँ आया करती थी। इस बार भी आई, ठीक है ना, Holy Prophet peace be upon him का बर्थ ईयर है, सब आई। उनमें एक जो दाई है हलीमा सादिया, ठीक है, who was from बनु साद, ठीक है ना, वो भी आई, ठीक है, इस बार, और वो अपने हस्बैंड के साथ हारिस बिन अब्दुल उज़्ज़ा के साथ आई थी, और वो भी ढूंढ रही थी कि उनको कोई बच्चा मिल जाए। अच्छा, अब सीन पता है क्या होता था? सीन ये होता था कि ये दो तरफा चीज चलती थी, हम आपका बच्चा लेकर जाएंगे, आपके बच्चे को बड़ा करके आपको देंगे, ठीक है, इन रिटर्न आप हमें पैसा दोगे। अब थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि Holy Prophet peace be upon him के जो फादर थे उनकी तो डेथ हो गई थी। Prophet peace be upon him के पैदा होने से तीन से चार महीने पहले प्रॉफिट के फादर अब्दुल्ला की डेथ हो चुकी थी। लिहाजा मशहूर ये हो गया था कि मोहम्मद को कोई भी ना ले क्योंकि इसका खर्चा उठाने वाला कोई भी नहीं है। अब अल्लाह ताला का एक और मिरेकल सुने आप, उस साल दाई हलीमा को एक भी बच्चा नहीं मिला, और फिर दाई हलीमा एंड में अपने हस्बैंड के पास जाती हैं और अपने हस्बैंड को कहती हैं कि dear husband, we are unfortunate this year and we have not been able to receive any child. हमें इस साल बदनसीबी हुई है और हम जो है ना वो कोई, हमें कोई भी बच्चा नहीं मिला है। But however there is one child name Muhammad, ठीक है ना, who is the, who is son of Abdullah and Amna and is the grandson of Abdul Muttalib, but uh, their financial conditions are not so strong that they can afford us, uh, afford our care financially. यानी दाई हलीमा क्या कहती हैं? दाई हलीमा कहती हैं कि एक बच्चा है मोहम्मद, ठीक है ना, जो जिसको कोई किसी ने नहीं लिया बिकॉज उनकी फाइनेंशियल कंडीशंस अच्छी नहीं है। अब हम खाली हाथ जाएं, इससे तो बेहतर है ना कि हम एक बच्चा हाथ कोई साथ लेकर जाएं, क्योंकि खाली हाथ जाना was a bad signal, was a bad symbol and it was considered a bad luck as well. भाई कुछ होने से ना होना बेहतर है। तो दाई हलीमा अपने हस्बैंड हारिस बिन अब्दुल उज़्ज़ा के साथ ये डिस्कस करती हैं पूरा मामला, और हारिस कहते हैं आप बिल्कुल सही कह रही हैं, लिहाजा हम इस बच्चे को ले लेते हैं। अब देखो दाई हलीमा ने बिल्कुल लालच नहीं की पैसों की, उन्होंने शुक्र करके जो है ना वो Holy Prophet peace be upon him को लिया, और अल्लाह का करना ये हुआ कि इतनी रहमत पड़ी दाई हलीमा के ऊपर कि दाई हलीमा जो है ना वो उसका खुद बयान करती हैं कि उनको याद ही नहीं है कि कहाँ से कहाँ वो पहुंच गई, ठीक है ना। दाई हलीमा जो थी, ठीक है ना, उनके पास एक ज़मीन थी, ठीक है ना, वो जो बंजर थी, it was sterile, sterile, ठीक है, that was infertile, but ultimately Holy Prophet peace be upon him के आने से वो ज़मीन जो है ना वो जरखेज हो गई, फर्टाइल हो गई। दाई हलीमा जब आ रही थी ना अपने गांव से, तो उनका जो कैरेज था, उनका जो आप समझ लो उनका जो डोंकी था वो सबसे पीछे था, लेकिन जब वो प्रॉफिट को लेकर वापस जा रही थी तो उनका डोंकी सबसे आगे था, ठीक है ना। इसी तरह Holy Prophet peace be upon him के साथ कुछ और मिरेकल्स भी अटैच अटैच किए जाते हैं जो दाई हलीमा को एक्सपीरियंस हुए। उनमें से प्रोमिनेंट ये है कि दाई हलीमा के पास ऊँटनियाँ थी, फीमेल कैमल्स, जिनको दूध नहीं आया करता था, ठीक है ना। Prophet peace be upon him के आने के बाद उनको जो है ना वो फीड आने लगा। इसी तरीके से दाई हलीमा के पास बहुत सारे जानवर थे, मवेशी थे, लाइफ स्टॉक थे। वो दाई हलीमा उनको कितना भी खाना खिला दें वो दाई हलीमा से सेटिस्फाई नहीं होते थे, चले जाया करते थे। लेकिन जब प्रॉफिट दाई हलीमा के घर आए तो वो सारे एनिमल्स रिटर्न आए। ये सारी इंडिकेशंस थी कि अल्लाह ताला उनके घर पे रहमत बरसा रहे हैं, ठीक है ना। अब इस वक्त प्रॉफिट की एज तकरीबन, कुछ मुफस्सिरीन, कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं कि भाई प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम कुछ वीक्स ओल्ड थे, कुछ कहते हैं कि he was three months old, you can write any of them, ठीक है। अलबत्ता जो बेस्ट आंसर है वो ये है कि he was a few weeks old when he was bestowed to Halima, ठीक है ना, उनकी एज कुछ फ्यू वीक्स थी। हज़रत हलीमा को बहुत सारे मिरेकल्स देखने को मिले, ठीक है ना। एंड देखते ही देखते प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम के साथ हज़रत हलीमा का टाइम बड़ा खुशहाल और बहुत ही अच्छे से गुजरा, इतने अच्छे से गुजरा कि देखते ही देखते कितने साल हो गए, देखते ही देखते हो गए हमारे पास दो साल। जब दो साल पूरे गुजर गए तो उसके बाद क्या होता है, ये आ, अब आता है टाइम रिटर्न करने का। It was a time to return the child back to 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 his mother, right. दाई हलीमा ये डिसाइड करती हैं कि अब टाइम आ गया है, मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम दो साल के हो गए हैं, अब मैं uh, हज़रत बीबी आमना को जो है ना वो रिटर्न करूंगी। लेकिन उनका दिल नहीं होता है भाई, जाहिर सी बात है, एक बंदा आपके, एक बंदा ऐसा है जो आपके घर आया है, आपके घर में बरकत आई है, रहमत आई है, नेमत आई है, आप उस बंदे को कभी भी वापस नहीं करोगे। तो दाई हलीमा के दिल में ये था कि अब टाइम तो आ गया है लेकिन मैं जो है ना वो रिटर्न नहीं करना चाहती हूँ। तो दाई हलीमा जब मक्का जाती हैं तो होता ये है कि हज़रत बीबी आमना देखती हैं, प्रॉफिट से मिलती हैं और फिर दाई हलीमा को कहती हैं आप थोड़ा टाइम मोहम्मद मेरे बेटे को थोड़ा टाइम और रखें क्योंकि इस वक्त मक्का के अंदर सिवियर फेमाइन आया हुआ है। तो अल्लाह ताला ने दाई हलीमा की ये बात सुन ली and Dai Halima got a chance to keep Holy Prophet peace be upon him for two more years. अब अगले दो साल मजीद Holy Prophet peace be upon him दाई हलीमा के साथ स्टे करेंगे।
फिर से दो साल गुजर जाते हैं, देखते ही देखते, हंसते खेलते हैं, and Prophet peace be upon him was about four years old. Prophet की उम्र चार साल की होती है। दाई हलीमा जब Holy Prophet peace be upon him चार साल के होते हैं, अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ, छोटे नहीं बच्चे आपस में खेलते हैं, वो खेल रहे होते हैं, दाई हलीमा किचन में काम कर रही होती है। एक दिन दाई हलीमा देखती हैं कि खेलते खेलते Holy Prophet peace be upon him सो गए। अब प्रॉफिट तो सो गए, दाई हलीमा इस वक्त काम कर रही हैं और वो काम करते करते देखती हैं कि एक बंदा आया है जिसने बिल्कुल सफेद लिबास पहना है और उसने जो है वो Holy Prophet peace be upon him का चेस्ट कट किया और उसमें से दिल निकाला, दिल को जमजम से धोया और उसमें दिल में एक ब्लैक स्पॉट था उसको निकाला और कहा ये शैतानी क्लॉट था, this was a satanic clot which I have taken out and this child is now sinless. मासूम, मासूम अरबी में मासूम कहते हैं सिनलेस को, जो कोई गुनाह नहीं करता। नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी में कभी कोई गुनाह नहीं किया। ये देखकर दाई हलीमा शौक हो जाती हैं और दाई हलीमा कहती हैं अब, क्योंकि भाई अपने सामने लाइव सर्जरी देखती हैं दाई हलीमा, दाई हलीमा कहती हैं ये जो चीज मैंने देखी है ना, इसके बाद I should return Prophet to, to his mother. ठीक है, अब यहाँ पर बच्चों का अक्सर सवाल ये आता है कि सर इसके बाद क्या दाई हलीमा ने इस्लाम कबूल कर लिया? तो भाई आप इतने जीनियस हैं, अभी तो इस्लाम आया ही नहीं है, प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम खुद चार साल के हैं, तो कहाँ से इस्लाम कबूल कर लिया भाई? ठीक है ना। फिर अगला सवाल ये आता है कि दाई हलीमा ने कब इस्लाम कबूल किया, तो वो आगे चलते पढ़ते हुए बताऊंगा ग़ज़वा हुनैन के बाद। ठीक है, नाउ अब होता ये Holy Prophet peace be upon him वापस आते हैं और अपनी मदर की अगेन कस्टडी में आ जाते हैं, ठीक है ना। एंड his mother Hazrat Bibi Amna takes the custody of Holy Prophet peace be upon him, ठीक है ना। चार साल के होते हैं Holy Prophet peace be upon him Hazrat Bibi Amna के पास आ जाते हैं। अब Holy Prophet peace be upon him को हजरत बीबी आमना थोड़ा बड़ा करती हैं, छह साल का करती हैं। छह साल में बच्चा चलता फिरता है, खाता पीता है अच्छे से, ठीक है, तो मदर के ऊपर थोड़ा सा वजन लोड कम हो जाता है। तो हजरत बीबी आमना डिसाइड करती हैं कि अब मेरा बेटा मोहम्मद इतने बड़े हैं कि मैं इसको ना उनके फादर की ग्रेव पर लेके जाऊं, क्योंकि मैंने आपको बताया हजरत अब्दुल्ला की डेथ हो गई थी प्रॉफिट के बॉर्न होने से पहले। तो हजरत बीबी आमना जो होती है ना, वो अपनी एक सर्वेंट उम्मे एमन को बोलती हैं कि जो है ना वो आप मेरी मदद करें, हम जाएंगे यसरब, ताकि मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम को आ, उनके फादर की ग्रेव पर आ, एक बार विजिट करवाया जाए। तो जाया जाता है फिर Holy Prophet peace be upon him Hazrat Bibi Amna और उम्मे एमन के साथ जाते हैं। आज भी आप जब मक्का से यसरब मदीना जाते हैं तो बीच में एक रोड आता है, the road of Abwa, you can also see it on the Google map. उस रोड ऑफ अबवा के ऊपर जो है ना वो हजरत बीबी आमना की डेथ हो जाती है and Prophet Muhammad peace be upon him को उम्मे एमन जो कि हजरत बीबी आमना की एक बहुत ही लॉयल सर्वेंट होती हैं वो उनको वापस लेकर के आती हैं, ठीक है। और कुछ मुफस्सिरीन ये भी कहते हैं कि उम्मे एमन ने Holy Prophet peace be upon him को फीड भी कराया था बचपन में, ठीक है ना। मैंने आपको इस चीज़ का जिक्र थोड़ी देर पहले किया कि कहा जाता है प्रॉफिट की बारह से तेरह कोई जो है ना वो आ, नहीं भी नहीं तो फॉस्टर मदर्स थी।
ठीक है ना। अब होता यह है कि अबवा रोड के ऊपर हज़रत बीबी आमना की डेथ हो जाती है। Umme Ayman Holy Prophet peace be upon him को वापस लेकर आती हैं मक्का, और Holy Prophet peace be upon him को दे दिया जाता है to the custody of his grandfather Abdul Muttalib who हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का बहुत बड़ा किरदार है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब न सिर्फ दादा जान थे, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने आपका नाम भी रखा था मोहम्मद, आपके लिए काबा के अंदर एक स्पेशल जगह बनाई थी। अगर कोई भी अब्दुल मुत्तलिब का बेटा Holy Prophet peace be upon him को डांटता था, क्योंकि बच्चों को तो डांट पड़ती है ना, तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब उससे खफा हो जाते थे, गुस्सा किया करते थे, बोलते थे मोहम्मद को कोई नहीं सताएगा, कोई नहीं डांटेगा, ठीक है ना। बट अब जो खुदा को मंजूर, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की भी उस वक्त एज हो गई थी नाइन्टी, ठीक है, और उनके ऊपर खैर काफ़ी जिम्मेदारियां भी थी, वो काबा का काबा के कस्टडियन भी थे, वो बनु हाशिम के चीफ भी थे। तो ये सारी जिम्मेदारियों के बावजूद भी हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने Holy Prophet peace be upon him को रखने से जो है ना वो कभी आ, वो नहीं की, आहट नहीं की, और हमेशा उनको होल हार्टेडली रखा, क्योंकि because he loved Holy Prophet peace be upon him so much. लेकिन जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की डेथ होती है तो उसके बाद जो काबा का नया केयर टेकर है और जो बनु हाशिम के नए चीफ हैं, that is Abu Talib, who is also the father of Umm Hani, Hazrat Ali and Jafar bin Abu Talib, ठीक है ना। अब होली प्रॉफिट की कस्टडी अपने दादा के बाद अपने चचा के पास आएगी, अबू तालिब के पास, जिनके साथ वो तकरीबन चालीस पैंतालीस साल ठीक ठाक अरसा गुजारते हैं, ठीक है ना। प्रॉफिट की ऑलमोस्ट एज आठ साल होती है जब हज़रत अबू तालिब की वो कस्टडी में आते हैं, ठीक है। अबू तालिब जो हैं वो अपनी वाइफ फातिमा बिनते Asad, who is also the mother of Hazrat Ali, वो कहते हैं कि ये मोहम्मद को हमें अपने बेटे की तरह रखना है। एंड हज़रत अबू तालिब एंड फातिमा बिनते Asad both you know the parents of Hazrat Ali loved Prophet Muhammad a great deal, बहुत ज़्यादा प्यार किया करते थे, ठीक है ना, अपनी जान से ज़्यादा उनको रखा करते थे, ठीक है ना। अब क्या होता है, अब हमारे पास अब हज़रत Holy Prophet peace be upon him हज़रत अबू तालिब की कस्टडी में ही रहेंगे, सही है ना। एंड अब चार साल बाद जब Holy Prophet peace be upon him थोड़े से बड़े हो जाते हैं, when Prophet reach the age of twelve years, हज़रत अबू तालिब ये डिसाइड करते हैं कि अब मुझे जो है ना वो अपने भतीजे को, Prophet peace be upon him को, मोहम्मद को थोड़ा सा एक्सपीरियंस देना चाहिए ताकि वो ट्रेडिंग वगैरह सीख सके। तो when Holy Prophet peace be upon him was twelve years old, Abu Talib जो है वो होली प्रॉफिट को सीरिया लेकर जाते हैं एक ट्रेड जर्नी के ऊपर। सीरिया के अंदर एक बुद्धिस्ट मॉन्क होता है जो डेफिनेटली हज़रत अबू तालिब को जानते हैं, ठीक है ना, आ, दोस्ती भी होती है अबू तालिब की उनसे, जिनका नेम होता है बहीरा, ठीक है। वो देखता है, बहीरा नोटिस करता है कि ट्रीज, पहाड़, बादल, ये Holy Prophet peace be upon him के आगे झुक रहे हैं। एक बादल है जो Holy Prophet peace be upon him को कवर करता है। बहीरा अबू तालिब से कहता है ये बच्चा कौन है? तो अबू तालिब कहते हैं ये तो मेरे भतीजे हैं। उसके बाद बहीरा जो है वो Holy Prophet peace be upon him के दोश मुबारक, दोश कहते हैं कंधे को, कंधे पर सील चेक करते हैं। बहीरा कहते हैं दिस इज अनयूजुअल, ठीक है ना। और बहीरा कहते हैं he is not a common child, he is.